नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rajasthan fayde Ka Sauda के ऊपर। किसान भाइयों, आज मैं आप लोगों के लिए जो मशीन लेके आया हूँ वो चोमू वाली कटर मशीन है। इसे चोमू वाली कटर मशीन के नाम से जाना जाता है और ये मशीन अपने बस्सी क्षेत्र के अंदर देवगांव में ये मशीन है। जी किसान भाई ने मुझे ये सुबह वीडियो भेजा था कि आप हमारी जो कटर मशीन है इसके ऊपर वीडियो बनाओ, तो मैं अब उसके ऊपर वीडियो बना के यूट्यूब के ऊपर अपलोड करने वाला हूं। और अगर आप लोगों को ये मशीन ख़रीदनी है तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। मशीन काफ़ी बढ़िया कंडीशन में है, किसान भाई ने इसकी धुलाई नहीं कर रखी है, इस वजह से ये ऐसी नज़र आ रही है, नहीं तो इसको धो के साफ़ करके अगर वो फ़ोटो खींचता किसान भाई तो ये बहुत अच्छी चमकती हुई नज़र आती। लेकिन अगर आपको ये पसंद है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे जो रेड कलर में लिखा हुआ है सब्सक्राइब, उसको दबाएं, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं। बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर दें। इससे फ़ायदा ये होगा कि मैं जब भी ऐसा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आऊँगा उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाएगा। ये मेरा एक छोटा सा प्रयास है किसान भाइयों के लिए, तो इसे सफल बनाएं। और अब हम बात कर लेते हैं वीडियो में इस मशीन के बारे में कि इस मशीन की क्या-क्या खासियत है। तो किसान भाइयों आगे चलते हैं, वीडियो में देखते हैं मशीन की विशेषताएं। आप हमारे साथ बने रहिए, वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो को लाइक भी करते रहिए और शेयर भी करते रहिए। तो चलते हैं किसान भाइयों। तो अब हम शुरुआत करते हैं मशीन की जानकारी लेने के लेने के लिए। और अब हम इसकी शुरुआत पीछे से करते हैं। हम बात कर लेते हैं इसके फंटों की। तो इसमें जो फंटे हैं आपको भी दिख रहे हैं सब और मुझको भी दिख रहे हैं कि ये फंटे हैं जो लकड़ी के फंटे हैं। और इसका जो चेचस है वो सिंगल चेचस है, लंबा चेचस है, काफ़ी लंबा चेचस है। लंबा चेचस और बड़ा चेचस होने का फ़ायदा ये होता है कि मशीन जब चलती है तो वो थरथराती नहीं है, शांत तरह की मशीन चलती है। अब बात कर लेते हैं इनके टायरों की। तो टायर है ये आप लोगों को नज़र आ रहे होंगे, टायर तो चल जाएंगे, शायद ज़्यादा पुराने नहीं है। रिम भी अच्छी नज़र आ रही है, साथ ही इसके टायर सात पचास सोलह के टायर है और एम आर एफ के ये टायर है। आप लोग देख सकते हैं एम आर एफ कंपनी के टायर काफ़ी अच्छे होते हैं और ये टायर एम आर एफ के हैं, सात पचास सोलह के ये टायर है। अब हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा आगे इसके यहाँ तक आ जाते हैं। तो इस पंखे की बात कर लेते हैं, नीचे वाला पंखा। तो ये पंखा इसके दोनों तरफ है, उस साइड भी ये पंखा है, इस साइड भी और इस साइड भी ये पंखा है। तो ये दोनों तरफ से हवा करने वाला इसका पंखा है और पंखा लगा हुआ है। अब बात कर लेते हैं इसका जो खाकला निकालने का है। तो खाकला निकालने का इसमें सिंगल है, कई मशीनों में ये डबल आता है, इस मशीन में ये सिंगल है। तो ये सिंगल है तो इसके हिसाब से किसान भाई ने इसकी कीमत का निर्धारण कर रखा है।
अब बात कर लेते हैं इसके ड्रम की, तो इसका ड्रम बत्तीस की साइज़ का इसका ड्रम है, बत्तीस इंची में ड्रम है। तो ड्रम की चौड़ाई भी अच्छी है, इससे ट्रैक्टर दबेगा नहीं आपका, साफ़ सुथरा ट्रैक्टर चलेगा और आपको काफ़ी अच्छा एवरेज भी देगा। अब इस मशीन की बात कर लें, घंटे में कितना एवरेज देती है, मतलब कितना काट लेती है, तो घंटे का ये मशीन अठारह से उन्नीस क्विंटल के आसपास ये मशीन निकाल देती है, जैसा कि किसान भाई ने हमें बताया है। तो आप इस मशीन को लेना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मशीन के गियर बक्से की। तो गियर बक्से को आप देख सकते हैं, स्टार वाला इसका गियर बक्सा है जो आप लोगों को यहाँ पे नज़र आ रहा है। इस गियर बक्से में तीन गियर है, दो आगे के गियर है, एक रिवर्स गियर है, जो पीछे वाला गियर है एक पीछे वाला गियर है। इसके जुंट की बात कर ले तो इसके अंदर जो जुंट है वो जुंट चार जुंट में ये मशीन है। कई मशीनें पाँच जुंट में आती है तो उनको गियर भी है जो चार गियर आते हैं, तो इसमें तीन गियर है। अब हम इसको दूसरी साइड से भी देख लेते हैं। अब आप मशीन को दूसरी साइड से देख सकते हैं कि ये मशीन <clears throat> जो इसका गा, गाला है वो टेपर टेपर में है गाला, और इसमें ये पत्तियाँ लगी हुई है। इससे फ़ायदा ये होता है कि इसका जो कचरा है वो साइडों में नहीं आता है, वो इस रास्ते से होके इधर नीचे आ जाता है और नीचे गिर जाता है, तो वहीं से उठा के किसान भाई इसको अंदर डाल देते हैं। अब रही बात इसके वूपर की, तो इसको हम बात कर लें, इसका जो ये वूपर है ये भी लगा हुआ है और ये इसके साथ का ही वूपर है और बढ़िया कंडीशन में इसमें सापट लगी हुई है। इसका मतलब है कि इसमें से चने और सरसों निकाल सकते हैं हम आराम से, इसमें भी कोई दिक्कत वाली नहीं है। तो अब अब तक हमने जो मशीन की बात की उसके हिसाब से देखा जाए तो ये मशीन काफ़ी अच्छी है, आपको इसको लेना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। अब आप देखिए इधर इसका जो टूल बॉक्स है, ये टूल बॉक्स भी है, इसमें साथ में ही रहेगा टूल बॉक्स, मतलब किसान भाई ये टूल बॉक्स आप लोगों को साथ में उपलब्ध कराएंगे, ऐसा नहीं है कि इसको खोल लेंगे। और इसका इधर वाला टायर भी आप देख सकते हैं, ये टायर है इसका, तो टायर ये भी अच्छा है और इसकी रिम इधर वाली भी काफ़ी अच्छी है, तो इसमें भी कोई समस्या नहीं है अगर आप लेना चाहो तो। अब मशीन को हम थोड़ा सा आगे से देख लेते हैं कि आगे से ये मशीन कैसी नज़र आ रही है, तो चलते हैं आगे की तरफ। अब आप हम थोड़ा सा आगे चल के देख लेते हैं, जहां हम पीछे देख रहे थे उस वो पार्ट ये वाला था, अब हम इस पार्ट की बात कर लेते हैं। तो इधर भी ये देखिए आप पंखा लगा हुआ है, इधर से एक सापट लगी हुई है, ये सापट यहाँ आके कनेक्ट हो जाती है और इसमें जो पंख इसमें जो पत्तियाँ लगी हुई है वो फड़ने लग जाती है और इससे हम चने और सरसों निकाल सकते हैं, आप देख सकते हैं। और इधर वाला ये पंखा आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। अब हम बात कर लें थोड़ा सा आगे चल के इसके बिल की और इनकी बात कर लेते हैं। हाँ तो किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं इसके बील की। तो इसका बील आप देख रहे होंगे 48 इंची में ये बील, जैसा हमने कि, हमें किसान भाई ने बताया है कि ये बील कितने इंची का है, 48 इंची का है। इसकी जो पुलियाँ हैं ये डबल पुली में ये मशीन है और इसकी फैल बोल्ट भी काफ़ी अच्छी है। तो ये मशीन देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो पे अगर मशीन खरीद रहे हैं तो स्वयं उस मशीन को जाके देखें, क्योंकि मैं वीडियो किसान भाई भी बनवा के मंगवाता हूँ।
किसान भाई जब मुझसे संपर्क करते हैं तब। तो मेरा कहना है कि आप वहाँ जाके और उस मशीन को वहाँ जाके देखें और फिर मोल भाव करें, मशीन को ख़रीदें। मशीन में कोई अंदर ही नहीं खर्चा होगा तो वो मेरे को यहाँ से नज़र नहीं आता है, अंदर कुछ भी हो सकता है। ये मेरी पर्सनली आप लोगों की से रिक्वेस्ट है, ठीक है। ऐसे तो ये मशीन काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, आप ख़रीदना चाहो तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मशीन के अंदर से मेरे पास वीडियो किसान भाई ने बना के नहीं भेजा है, तो मैं इस मशीन का वीडियो भी आप लोगों के लिए लेके आया हूं, तो आप देख लेना, बाहर से मशीन का वीडियो बना के किसान भाई ने मेरे पास पहुंचाया है। अब मैं बात कर लूँ इस मशीन का मॉडल, तो मशीन का मॉडल जैसा किसान भाई ने हमें बताया 2018 मॉडल मशीन है और इस मशीन की कीमत का निर्धारण किसान भाई ने जो किया है मैं आगे आपको बता दूंगा। पहले बात कर लेते हैं इसके गंडासों की। तो गंडासे इसमें तीन है, इसके ड्रम की साइज़ बत्तीस है, बत्तीस इंची का इसका ड्रम है और गंडासों की पत्तियां इसमें तीन लगती है। इसका हेड है, तो इसका हेड है ना, वो हेड चौदह बारह का इसका हेड बताया गया है किसान भाई द्वारा। और इसके व्हील की साइज़ अड़तालीस इंची है, वो मैंने आप लोगों को बताई दी है। तो अब हम इसका वीडियो देख लेते हैं मशीन का और कीमत की भी बात कर लेते हैं। पहले तो आप इस वीडियो को देखिए जो काफ़ी दूर से बनाया गया वीडियो है, लेकिन किसान भाई से धीरे धीरे पास में भी गए। अब आप यहाँ से देखिए, हाँ देखिए आप, यह है वीडियो इस मशीन का, आप देख सकते हैं मशीन काफ़ी अच्छी साफ़ सुथरी मशीन। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं, मैं आपका संपर्क किसान भाई से करवा दूंगा। ये पीछे से इसका गाला देख लीजिए आप, गाला ज़्यादा टेपर में नहीं है। टेपर में ज़्यादा होने का नुकसान ये होता है कि जो हम अंदर इसके पुलियाँ वगैरह डालते हैं वो नीचे गिर जाते हैं, लेकिन ये हल्का किया हुआ है और काफ़ी अच्छा है। ओवरऑल अगर हम बात करें इस मशीन की तो मेरे को तो मशीन अच्छी लगी, अगर आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे ख़रीद सकते हैं। अब मैं दूसरा वीडियो प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये दूसरा वीडियो है इस मशीन का, आप लोग देख सकते हैं। ये जुंट वगैरह गियर बक्से के पीछे से ये फंटा है इसका, ये टायर, आप यहाँ पे टायर भी देख लीजिए और ये फंटा यहाँ लगा हुआ है। इसके ड्रम की साइज़ मैंने बता दिया आपको बत्तीस, और जो ये तूड़ा निकालने का है इसको मैंने आपको बता दिया भाई एक है इसके अंदर, ये पंखा नीचे, ये व्हील, ये रूटर यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे। तो इसमें काफ़ी अच्छी मशीन है, आप किसान भाई हमें चारों तरफ से दिखा रहे हैं, आप देखिए। ये कुंदा जहाँ ट्रैक्टर को लगाते हैं हम, जोड़ते हैं, देख लीजिए आप इस साइड से भी देख सकते हैं। ये टायर इधर वाला, मतलब देखा जाए तो मशीन खरीदने लायक है। और अब मैं आपको मशीन की कीमत के बारे में बता दूं, किसान भाई इस मशीन की जो कीमत का निर्धारण किया है उन्होंने किया है एक लाख चालीस हज़ार। तो एक लाख चालीस हज़ार काफ़ी ज़्यादा तो नहीं है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं, एक चालीस में इस मशीन को अपना बनाना चाहते हैं और इस बार फसल निकालना चाहते हैं आप, तो निकाल सकते हैं। और <clears throat> आप देख सकते हैं मशीन को ऊपर से भी दिखा रहे हैं किसान भाई। ये इसके झुंड है गेयर बक्सा के पास के, और इसका ये हेड है, आप यहाँ पे देख लिया। तो ये था आज का वीडियो आप लोगों के लिए। ऐसे वीडियो मैं रोज़ लाता हूँ। अगर आपको भी इस तरीके की वीडियो बनवाने हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता देना अगर आपको इस तरह की वीडियो बनाना है। और अगर आपको ये मशीन पसंद आए तो लाइक ठोकते रहिए, वीडियो को शेयर करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। फिर मिलूंगा अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद, जय भारत, जय जवान और हमारे जय किसान।